नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल वायरल वीडियोस पे। दोस्तों, मैंने आपको पिछले वीडियो में सिखाया था कि कैसे आपको मार्केट में जाके सुबह ब्लाइंडली कोई भी स्टॉक को लॉन्ग या शॉर्ट नहीं करना, आपके पास एक सेटअप रेडी होना चाहिए, कुछ लेवल्स आपके पास ऑलरेडी मार्क्ड होने चाहिए, आपको मार्केट में जाने से पहले पता होना चाहिए, आपकी रिसर्च पहले से हुई होनी चाहिए कि आपको इस स्टॉक के अंदर लॉन्ग करना है, शॉर्ट करना है, बाय करना है, इन्वेस्टमेंट करनी है तो क्यों कर रहे हो आप, आपको एंट्री कहाँ पे लेनी है, आपका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, एग्जिट कहाँ पे करना है। काफ़ी सारे मैंने आपको टिप्स दिए थे, ट्रिक्स बताए थे। तो पिछले वीडियो में काफ़ी सारे दर्शकों ने मेरे से पूछा कि मैं किस प्लेटफॉर्म का यूज़ करता हूँ इस रिसर्च को करने के लिए, मैं किन टूल्स को यूज़ करता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको उन्हीं कुछ सवालों का जवाब दूंगा। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं कैसे कैसे मैं किसी भी स्टॉक के अंदर रिसर्च करनी होती है तो उसको स्टार्ट करता हूँ, किन टूल्स को मैं यूज़ करता हूँ, चाहे वो इंट्राडे ट्रेडिंग हो, चाहे वो स्विंग ट्रेडिंग हो, चाहे वो इन्वेस्टमेंट हो। दोस्तों फॉर एग्जांपल आपके सामने मैंने मारुति सुजुकी का स्टॉक खोल रखा है, यहाँ पे उसका चार्ट खोल रखा है। तो आपको काफ़ी सारे लेवल्स, काफ़ी सारी लाइंस दिखाई देगी। तो आपको मैंने पिछले वीडियो में भी समझाया था किस लेवल्स को आपको देखना है, कैसे कैसे करना है। मैं आपको कुछ ब्रीफिंग दूंगा और कहीं ना कहीं आपको मैं बताऊंगा मैं कैसे किस साइट पे, किस वेबसाइट पे कैसे यूज़ करता हूँ, किन टूल्स को यूज़ करता हूँ। तो बेसिकली investing.com को मैं यूज़ करता हूँ दोस्तों इन सब चीज़ों को करने के लिए। ये एक फ्री वेबसाइट है, आप भी इस पर बहुत ही आसानी से अपनी technical analysis के रिसर्च को कर सकते हैं। आपको लेवल्स मार्क कर सकते हैं, आप फिबोनाची ड्रॉ कर सकते हैं, टेक्निकल इंडिकेटर्स प्लॉट कर सकते हैं और LIVE MARKET के दौरान भी आप ट्रेडिंग के लिए इसको खोल के देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैं सिखाऊंगा कैसे आपको अपना कोई भी स्टॉक हो, कोई भी आ, कह लीजिए कि इंडेक्स हो, निफ्टी बैंक निफ्टी, कैसे उसको अप्रोच करना है, कैसे यहाँ पे आपको टूल्स को यूज़ करना है एक एक करके। और इसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से, बहुत ही अच्छे से टेक्निकल इंडिकेटर्स के मदद से अपना रिसर्च, अपने लेवल्स को मार्क करके अपने मार्केट के अंदर जो ट्रेड है उसमें मैक्सिमम प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आपके सामने देखो मारुति में दिखाई दे रहा होगा आपको कि मैंने कुछ ब्लू कलर की लाइंस बना रखी है, जैसे कि एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज ड्रॉ कर रखी है, ये हिकेन आशी चार्ट खोल रखा है आपके सामने, नीचे वॉल्यूम्स प्लॉट की हुई है, ट्रेंड लाइंस बनी हुई है, फिबोनाची बना के रखा हुआ है। फिर इंडिकेटर्स की बात करें तो चॉपीनेस इंडेक्स खोल रखा है, आरएसआई खोल रखा है। तो दोस्तों काफ़ी सारी चीज़ों को मैं यूज़ करता हूँ, मल्टीपल चीज़ों को एक साथ यूज़ करता हूँ और फिर मैं ट्रेडिंग के लिए एक सही डिसीजन लेता हूँ। तो किस इंडिकेटर को कैसे यूज़ करते हैं, चॉपीनेस इंडेक्स को कैसे यूज़ करते हैं, आरएसआई को सही से कैसे यूज़ करते हैं, फिबोनाची को क्या होता है, कैसे बनाते हैं, ये सब मैंने आपको ऑलरेडी वीडियोस के द्वारा समझा रखा है। इस वीडियो में मैं आपको ज़ीरो से समझाऊंगा कि अगर आपको कोई इंडिकेटर प्लॉट करना है, आपको technical analysis करनी है तो आप कैसे कर सकते हैं, कैसे आपको चार्ट्स वगैरह बनाने हैं। दोस्तों investing.com आप खोलेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक लेआउट आएगा। अगेन आपको यहाँ पे अपना अकाउंट बना लेना है दोस्तों, जैसे कि फ्री अकाउंट बन जाता है, गूगल से आप कर सकते हैं या फिर किसी भी आप लॉगिन के मेथड को यूज़ कर सकते हैं। वंस यू डू इट तो आपको यहाँ पे सिर्फ आपको मान लीजिए निफ्टी के अंदर कामकाज करना है, तो हम एग्जांपल के लिए यहाँ पे निफ्टी को खोलते हैं। तो आपको निफ्टी पे क्लिक करना है, आपके सामने इस तरह का पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपको टेक्निकल चार्ट पे क्लिक करना है।
दोस्तों ये चार्ट जब मार्केट चल रही होती है तो LIVE MARKET के अंदर लाइव चार्ट आता है, इसको स्ट्रीमिंग चार्ट भी कहते हैं। आपको इस चार्ट को जूम इन कर लेना है और यहाँ पे कैंडल स्टिक्स को क्लिक कर लेना है। तो अब आपके सामने आपका technical analysis का चार्ट रेडी है। ये डेली चार्ट है दोस्तों। आपको टाइम फ्रेम को चेंज करना हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं। आपको छोटा टाइम फ्रेम देखना है, जैसे कि एक मिनट, पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, तो आपको यहाँ से मिल जाएगा ऑप्शन। जैसे हम इसको पंद्रह मिनट करेंगे तो हमारे सामने निफ्टी का पंद्रह मिनट का चार्ट खुल गया। तो दोस्तों ये पंद्रह मिनट का चार्ट है निफ्टी का, उसी तरह ये डेली चार्ट है। आपको वीकली करना हो तो आप वीकली भी करके देख सकते हैं। तो आपको चार्ट पैटर्न्स करने हो या आपको कोई भी रिसर्च करनी हो, एनालिसिस करनी हो तो आप अपना टाइम फ्रेम को यहाँ से ऊपर से एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हेकिन आशी कैंडल स्टिक्स का यूज़ करना हो, जिसके ऊपर मेरा डेडिकेटेड वीडियो है जो काफ़ी अच्छे से हमारे को नॉइज़ कैंसिल करके चार्ट को सिंपल वे में दिखाता है, तो उसको आप प्लॉट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कैंडल स्टिक्स की जगह और भी ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। यहीं पे आपको हेकिन आशी का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों सिमिलरली यहाँ पे और भी ऑप्शन है, आप इनको खुद एक्सप्लोर कर सकते हैं। Line chart, area chart, Renko chart, जो कि काफ़ी सारे आ, कह लीजिए कि चार्टिंग मेथड्स होते हैं। अलग अलग मेथड का अलग अलग यूज़ है। हम जो बेसिकली यूज़ करते हैं कैंडल स्टिक्स को यूज़ करते हैं, उसके अलावा हम हेकिन आशी को यूज़ करते हैं और कभी-कभी हम रेंको और लाइन चार्ट को यूज़ करते हैं, जिसके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियोस आने वाले टाइम में लेके आऊँगा। दोस्तों वापस इसको कैंडल स्टिक चार्ट कर लेते हैं और, और टूल्स को देखते हैं कि मार्केट में आपको अगर कोई भी एनालिसिस करनी है तो किन टूल्स की आपको फ्रीक्वेंटली यूज़ पड़ेगी और उनको आप कैसे प्लॉट कर सकते हैं। दोस्तों जब भी आपको कोई भी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी हो तो आपको इस टूल को यूज़ करना है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ जाते हैं। यहाँ पे सिमिलरली देखेंगे आप हॉरिजॉन्टल लाइन है, हॉरिजॉन्टल रे है, वर्टिकल लाइन, ट्रेंड लाइन। तो हम एक एक करके इनको एक्सप्लोर करते हैं, देखते हैं किस तरह ये काम करते हैं। सबसे पहले हम ट्रेंड लाइन को सीखते हैं दोस्तों। तो ट्रेंड लाइन को आपको अगर बनाना है तो आपको इसको थोड़ा सा यहाँ से विड्थ को बढ़ा लेते हैं ताकि हमारे को अच्छे से लाइन दिखाई दे और कलर को हम सेलेक्ट कर लेते हैं, मान लेते हैं पिंक। तो दोस्तों आपको अगर ट्रेंड लाइन बनानी है तो आपको जैसे कि मान लीजिए कि सपोर्ट लाइन बनानी है तो आप इस पॉइंट को और इस पॉइंट को क्लिक करेंगे और कहीं ना कहीं आपके पास एक ट्रेंड लाइन बन जाएगी। तो इस तरह की आपकी ट्रेंड लाइन बन गई। ट्रेंड लाइन्स को सही से कैसे बनाते हैं उसके ऊपर मेरा अगेन एक डेडिकेटेड वीडियो है, आप उसको जाके देखिए, आपको सही से सभी रूल्स पता पड़ जाएंगे कि ट्रेंड लाइन को कैसे बनाते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक टिप मैं आपको दूंगा जो काफ़ी सारे लोगों को नहीं मालूम होती। दोस्तों एनालिसिस जब आप करते हैं तो आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपको लेवल्स को बिल्कुल एक्यूरेटली मार्क करना है। तो उसको करने के लिए दोस्तों यहाँ पे एक मैग्नेट का टूल मिलता है हमारे को, ये मैग्नेट मोड होता है। आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों कुछ भी नहीं होगा, सिंपल सी बात है। ये जो आपकी ट्रेंड लाइन है ये ऑटोमेटिक पॉइंट्स को कनेक्ट करेगा। जैसे कि आपको इस लेवल को मैनुअली डालने की ज़रूरत नहीं है या जूम करके देखने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे या हाई पे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट करेगा। तो जैसे आपको अगर इस कैंडल का लो देखना है जो वीक वाला है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मैग्नेट मोड से एग्जैक्ट इसी लेवल को पकड़ेगा ऑटोमेटिकली। सिमिलरली अगर आपको इसको लेवल को मार्क करना है तो सिमिलरली आप यहाँ पे मैग्नेट मोड आपने ऑन कर रखा है तो ये इसी लेवल के ऊपर आके बिल्कुल एग्जैक्ट डॉट आपको वो लेवल सेलेक्ट करके देगा।
दोस्तों ट्रेंड लाइन को हमें एक्सटेंड भी करना पड़ सकता है कई बार, तो इसको एक्सटेंड करने के लिए आपको यहाँ पे फीचर मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आगे एक्सटेंड हो सकती है, इधर क्लिक करेंगे तो ये पीछे एक्सटेंड हो सकती है। सिमिलरली दोस्तों ट्रेंड लाइन की विड्थ छोटी कर सकते हो आप, या फिर कलर चेंज करना हो तो आप कलर भी चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों आपको मैंने समझाया था कि अलग अलग टाइम फ्रेम पे जब आप कोई लेवल्स को मार्क करते हो उसकी इंपॉर्टेंस के हिसाब से आप उसको अलग अलग कलर दे सकते हो, जो आपकी चॉइस हो उस हिसाब से। तो दोस्तों ये निफ्टी की एक ट्रेंड लाइन बना के दिखाई मैंने आपको। अब देखोगे कि निफ्टी ने जब इस ट्रेंड लाइन को तोड़ा तो निफ्टी काफ़ी बुरी तरह नीचे गिरा, एक ब्रेकडाउन हुआ था। सिमिलरली दोस्तों अगर ऊपर की ट्रेंड लाइन बनाना चाहे तो ऊपर की ट्रेंड लाइन भी हम मैग्नेट मोड की मदद से काफ़ी आसानी से बना से बना सकते हैं। दोस्तों आप देखोगे कि ये ऑटोमेटिकली ग्रीन कलर के लेवल को पकड़ लेगा जब आपने मैग्नेट मोड ऑन करके रखा होगा। तो आपने इस लाइन को क्लिक किया, इस लाइन पर क्लिक किया और कहीं ना कहीं आपके सामने दोस्तों ये एक्सटेंड वाला ऑप्शन ऑन है। आप इसको ऑफ कर दोगे तो लाइन ऐसी बनेगी, एक्सटेंड कर दोगे तो आपको लाइन ऐसी बनेगी। तो दोस्तों आपको कहीं ना कहीं क्लियरली अब दिखाई दे रहा होगा कि ट्रेंड लाइन आपके सामने कैसे बनी, कैसे उसने काम किया, मार्केट ने उसको तोड़ा। सिमिलरली आपको अगर इस नीचे के लेवल पे जब भी मार्केट का अपमूव आ रहा है, इसके अंदर कोई ट्रेंड लाइन का बनाना हो तो आप उसको भी बना सकते हो। हम डेली चार्ट पे चलते हैं, एक बार देखते हैं किस तरह आप ट्रेंड लाइन्स को बना सकते हैं। तो दोस्तों इस ट्रेंड लाइन को हम अलग कलर से मार्क करते हैं, जैसे कि पिंक कलर से करके देखते हैं। तो आपको सिंपल सिंपल सी बात है, आपको मान लीजिए लोएस्ट पॉइंट दिखाई दे रहा है ये वाला, तो आपको इस पॉइंट को ले लेना है और उसके बाद इस पॉइंट को ले लेना है। इस तरह से आप ट्रेंड लाइन बना सकते हो। तो आपको मोटा मोटी दोस्तों इससे आइडिया लगता है कि निफ्टी किस चैनल के अंदर काम कर रहा है, कैसा काम काज चल रहा है निफ्टी में, कैसे ट्रेंड लाइन को आप बनाना है, बिल्कुल एक्यूरेटली आपको बनाना है। तो उसके कुछ रूल्स होते हैं technical analysis के, आप उनको सीखना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो देखिए ट्रेंड लाइन के ऊपर, आपको वहाँ से अच्छा आइडिया मिल जाएगा। तो दोस्तों निफ्टी का हमने इस तरह से ट्रेंड लाइन बनाया, निफ्टी ने पुराने चैनल को तोड़ा, नीचे आया एंड अब निफ्टी अब ट्रेंडिंग चैनल के अंदर कामकाज कर रहा है, हम ऐसे देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको और मैं टूल्स की बात करूं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिनके बारे में मैं आपसे अक्सर डिस्कस करता हूं अपने वीडियोस में, तो उनमें से एक इंपॉर्टेंट टूल होता है फिबोनाची रिट्रेसमेंट। अगेन दोस्तों फिबोनाची के ऊपर मेरा डेडिकेटेड वीडियो है, आप उसको जाके देखिए, ये बहुत अच्छे से कामकाज करता है, एक बहुत ही अच्छा टूल है। तो दोस्तों लेफ्ट साइड में ऊपर से थर्ड ऑप्शन ट्रेंड लाइन के नीचे वाला ऑप्शन जो होता है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों फिबोनाची अगर हम यहाँ पे एक रफली ड्रॉ करें निफ्टी का, तो कुछ आपको इसको क्लिक करके इसको क्लिक करके इस तरह आप बना सकते हैं, फिबोनाची हमारा बन गया। अगेन दोस्तों आपको लेवल्स मार्क हो गए काफ़ी सारे। अब दोस्तों यहाँ पे हमारे को हॉरिजॉन्टल लाइन का भी ऑप्शन मिल रहा था। तो दोस्तों अगर आपको मान लीजिए हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है, मान लेते हैं इसको हम मैरून कलर से प्लॉट करते हैं। मान लीजिए आपको ये पॉइंट फाइव वाला लेवल को प्लॉट करना है जिसका लेवल है नाइन नाइन सेवन जीरो। तो दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने एक हॉरिजॉन्टल लाइन बन गई। अगेन आपको इसको बिल्कुल एक्यूरेट करना है तो आप इसमें सेटिंग्स में जाके यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स में जाके लेवल को एग्जैक्ट डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम अगर मान लीजिए नाइन नाइन सेवन जीरो डालेंगे तो ये लाइन अब एकदम एग्जैक्ट नाइन नाइन सेवन जीरो पे आ गई। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स थे, trend lines, horizontal line, Fibonacci. अभी कुछ और रूल्स को देखते हैं, कुछ और टूल्स को देखते हैं कि किस तरह वो हमारे काम आते हैं। मैग्नेट मोड को दोस्तों हमेशा ऑन रखें जब भी आप किसी लाइन को प्लॉट करते हैं, ताकि आपका जो लेवल है ऑटोमेटिकली मार्क हो और बिल्कुल एक्यूरेटली हो।
अभी मैग्नेट मोड को मैं ऑफ करता हूँ आपके सामने दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ टूल्स और दिखाई देंगे जिनके बारे में मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको, आप लोगों को हार्मोनिक पैटर्न्स पता है जो काफ़ी एक अच्छा काम करते हैं, कॉम्प्लिकेटेड होता है, बट आपको अगर इनके बारे में नॉलेज है तो आप हार्मोनिक पैटर्न्स को यहाँ से ऊपर से सिक्स टूल जो है इसकी मदद से बना सकते हैं। अगेन यहाँ पे इलियट वेव्स, ये भी एक अच्छा technical analysis का टूल होता है जो कि एडवांस लेवल का होता है, यहाँ पे आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। इन सब टूल्स के ऊपर मैं एक एक करके वीडियोस लेके आऊँगा। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लग रहा हो, आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पे हम लोग डेली निफ्टी, बैंक निफ्टी की और काफ़ी सारे technical analysis के स्टॉक्स की लर्निंग रिलेटेड वीडियोस को लेके आते रहते हैं। अगेन दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ और टूल्स दिखाई देंगे, आप इनको खुद एक्सप्लोर कीजिए। जैसे कि ये एक टूल है, यहाँ पे आपको लॉन्ग पोजीशन करनी हो तो आपका स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, आपका प्रॉफिट क्या होना चाहिए, वो सब ऑटोमेटिकली आप इसके अंदर सिस्टम के अंदर डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपने यहाँ पे लॉन्ग करना है विद सम स्टॉप लॉस, तो आप यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस फीड कर सकते हैं। तो आपको ये एक अलग अलग कलर से अंदर इसका आपको रेंज दिखाई देती है इसने, ताकि आपको पता हो कि आपको इस रेंज के अंदर अपना स्टॉप लॉस मानना है, यहाँ पे आपको एंट्री लेनी है, यहाँ पे आपको एग्जिट करना है। अगेन दोस्तों आपके अपने टेस्ट पे, आपके अपने अंडरस्टैंडिंग पे डिपेंड करता है आपको किस टूल को यूज़ करना है और किसको नहीं करना। तो दोस्तों बहुत सारे टूल्स हैं। अब दोस्तों कुछ इंडिकेटर्स को प्लॉट करके देखते हैं कि इंडिकेटर्स यहाँ पे आपको कहाँ पे मिलते हैं और कैसे आपको उनको यूज़ करना है। दोस्तों इंडिकेटर्स आपको यहाँ पे ऊपर ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इंडिकेटर्स का, इस पर क्लिक करने पे मिलेंगे। फॉर एग्जांपल अगर आपको बोलिंजर बैंड्स को डालना है तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा बोलिंजर बैंड्स का ऑप्शन है। आप जिस भी इंडिकेटर को यूज़ करना चाहते हैं, जैसे चॉपीनेस इंडेक्स को हमें यूज़ करना है तो हम यहाँ पे चॉपीनेस लिखेंगे तो यहाँ पे वो आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी इंडिकेटर्स जो अच्छे से कामकाज करते हैं वो अवेलेबल होते हैं। इन इंडिकेटर्स की सेटिंग को आपको चेंज करना है, जैसे चॉपीनेस इंडेक्स को मैंने आपको सिखाया कि बहुत अच्छे से कामकाज करता है, आपको इसकी सेटिंग चेंज करनी चाहिए, लेकिन तो यहाँ पे सेटिंग्स पे जाएंगे तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। इसकी सेटिंग दोस्तों मैं जनरली 55 और कहीं ना कहीं नीचे के लेवल को 30 का रखता हूँ। इसको कैसे यूज़ करते हैं ट्रेडिंग के लिए, आप उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो है उसको जाके देखिए, आपको बहुत मदद मिलेगी और ये इंडिकेटर काफ़ी अच्छे से कामकाज करता है। दोस्तों एक अच्छा एडवांटेज है कि ये यहाँ पे आपको वॉल्यूम्स भी दिखाता है, जो कि काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म्स आपको नहीं दिखाते हैं, और वॉल्यूम्स को हम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। तो वॉल्यूम्स को आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। अगर आपको वॉल्यूम्स फिर भी प्लॉट करनी हो, नहीं दिखाई दे रही हो, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे वॉल्यूम तो यहाँ पे आ जाएगा। अगेन दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम्स के और भी इंडिकेटर्स हैं, जैसे कि ऑन बैलेंस वॉल्यूम हो गया, उसके बाद वॉल्यूम ऑस्किलेटर हो गया। तो ये सब इंडिकेटर्स भी वॉल्यूम को बताते हैं, बट अलग तरीके से बताते हैं, आप उनको भी यूज़ कर सकते हैं। आप नेकेड वॉल्यूम्स को जानना चाहते हैं तो नेकेड वॉल्यूम्स पे क्लिक करने के लिए यहाँ पे आप इसको क्लिक कर सकते हैं। अगेन दोस्तों वॉल्यूम्स को भी आपको अगर एवरेज को चेंज करना, जैसे ये ट्वेंटी पीरियड की एवरेज की लाइन होती है, ये वाली, ये लाइन आपको बताती है कि पिछले बीस पीरियड की एवरेज वॉल्यूम कितनी है, तो आप इसको भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग्स पे आप क्लिक करेंगे तो वॉल्यूम्स पे आप यहाँ पे सेटिंग्स में जाके इसको अगर दस कर देंगे तो ये लाइन पिछले दस पीरियड की आपको एवरेज बताएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हो क्लियरली कि निफ्टी के अंदर अभी जो मूव आ रहे हैं, अप मूव आए हैं दो दिन में, ये वॉल्यूम्स सपोर्टेड नहीं है, मार्केट में वॉल्यूम्स कम है पिछले कुछ दिनों की एवरेज से। तो दोस्तों वॉल्यूम्स आपको काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है, वॉल्यूम्स के ऊपर भी मेरा डेडिकेटेड वीडियो है, आप उसको जाके देखिए, आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस वॉल्यूम्स की होती है और काफ़ी अच्छी इसमें नॉलेज मिलेगी वीडियो के अंदर।
दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स थे हमारे जो हम यूज़ करते हैं technical analysis में फ्रीक्वेंटली, जैसे कि फिबोनाची, ट्रेंड लाइंस, इंडिकेटर्स। इन सबको आप जब अपने चार्ट पे प्लॉट कर लेंगे विथ लेवल्स तो आपके पास कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा, आपको पता होगा आप क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। सिमिलरली दोस्तों यहाँ पे कुछ एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस को भी प्लॉट करके देखते हैं। यहाँ पे अगर आप लिखेंगे एक्सपोनेंशियल तो यहाँ पे आपके सामने मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल का एवरेज ऑप्शन आ गया। दोस्तों यहाँ पे आप इसको सेट कर सकते हैं, आपको 10 पीरियड की चाहिए, 20 पीरियड की चाहिए, 50 पीरियड की चाहिए। जैसे हम यहाँ पे अगर 100 लिखेंगे तो ये 100 पीरियड की ई एम ए हमारे को दिखाई देगी। इसका हम कलर चूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे रेड कलर ले लेता हूँ तो ये रेड कलर की जो लाइन है दोस्तों ये निफ्टी का 100 पीरियड्स का ई एम ए है। तो ई एम एस भी काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है। ई एम एस आपके सामने जो इंपॉर्टेंट होती है होती है 20, 10, 50 और 100 और कहीं ना कहीं 200। तो ये ई एम एस को आप यहाँ पे अलग अलग प्लॉट कर सकते हो, अलग अलग ई एम ए को अलग अलग कलर दे सकते हो इन टूल्स की मदद से। दोस्तों फाइनली जब आप ये सब कुछ कर लेते हैं, आपको ये सब रोज़ रोज़ ना करना पड़े, इसके लिए आपको अपने चार्ट को सेव करके रखना चाहिए। तो कहना कि अगर आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ऊपर राइट साइड पे तो ये सेव चार्ट लेआउट का होता है। अगर आप इसको आपने अकाउंट बना रखा है तो आपको सेव करने के लिए कोई भी आप नेम सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आप इसको नाम देंगे निफ्टी और आप एंटर दबाएंगे तो आपका चार्ट आपके सामने सेव हो गया, सेव पे क्लिक करते ही, और ये चार्ट आप इसको कभी भी रेफर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको दोस्तों मैं दिखाऊंगा कि मैंने कुछ प्लेलिस्ट मेरी ऑटोमेटिकली यहाँ पे बनी होती है जिसके अंदर अभी ये लोड लोड हो गई। इसमें मैंने बहुत सारे स्टॉक्स जिनमें मैं कामकाज कर रहा होता हूँ या जिन पे मैं नज़र रख रहा होता हूँ किसी भी आ, कह लीजिए कि लॉन्ग या शॉर्ट अपॉर्चुनिटी के लिए, उसके लेवल्स वगैरह मैं मार्क करके उनको यहाँ पे ऑलरेडी डाल के रखता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर हम एच डी एफ सी को खोलेंगे तो आपके सामने मेरा ऑलरेडी एच डी एफ सी का बना हुआ चार्ट दिखाई देगा। इसमें मैंने कुछ ई एम ए, कुछ लाइन्स, कुछ लेवल्स, नीचे इंडिकेटर, इनको प्लॉट कर रखा है। यानी LIVE MARKET में मुझे कभी भी ट्रेडिंग करनी हो एच डी एफ सी में तो मैं सिर्फ यहाँ पे एच डी एफ सी को सर्च कर लूँगा या फिर सेलेक्ट कर लूँगा तो एच डी एफ सी खुल जाएगा विथ ऑल लेवल्स मार्क्ड। तो उससे काफ़ी ज़्यादा टाइम बचता है और उस टाइम पे आप इंस्टेंटली डिसाइड कर सकते हो अपने लेवल्स को देख के कि आपको क्या करना है। तो दोस्तों आपको किन लेवल्स को इंपॉर्टेंस ज़्यादा देनी है, किसको कम देनी है, आपको खुद डिसाइड करना है। बट आप अपने लेवल्स को अलग-अलग कलर से सिंप्लीफिकेशन के तौर पे अपने लेवल्स को मार्क कर सकते हैं और कहना कि आप उनके हिसाब से जब भी आपको किसी स्टॉक में ट्रेडिंग करनी है आप उसके हिसाब से कामकाज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल दोस्तों अगर हम टी सी एस का चार्ट देखें तो टी सी एस का चार्ट आपके सामने दिखाई देगा मेरा। तो ये रेंको चार्ट है, इसको हम कैंडल स्टिक चार्ट करेंगे तो इस तरह से हो जाएगा। तो ये टी सी एस का चार्ट है दोस्तों। इसके नीचे मैंने कुछ ऑन बैलेंस वॉल्यूम इंडिकेटर को प्लॉट कर रखा है। आप किसी भी इंडिकेटर को प्लॉट कर सकते हैं, आपको बहुत सारे इंडिकेटर्स के ऑप्शन मिलेंगे दोस्तों, जो उनसे आपको अच्छा लगता है, जो आपके लिए सही से काम करता हो। ये ई एम ए भी मैंने प्लॉट करके रखी हुई है बीस पीरियड की। तो दोस्तों आपके सामने ये कुछ लेवल्स भी हैं टी सी एस के, आपको दिखाई दे रहा होगा कि किस तरह मैं काम करता हूँ, किस तरह मैं लेवल्स को ऑलरेडी मार्क करके रखता हूँ और उसकी मदद से मार्केट में जब भी किसी स्टॉक के अंदर कोई न्यूज़ आती है, कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मेरे को दिखाई देती है मेरी वॉच लिस्ट के अंदर, तो मैं इंस्टेंटली उसका चार्ट खोलता हूँ, देखता हूँ क्या बन रहा है सीन बाइंग का, शॉर्टिंग का, और अपना डिसीजन ले लेता हूँ। अगेन दोस्तों इसके अलावा बहुत सारी रिसर्च और भी होती है जो स्टॉक के पीछे आपको करनी पड़ती है, जैसे कि ऑप्शन चेन एनालिसिस, उसके फ्यूचर्स के डेटा की एनालिसिस, वॉल्यूम एनालिसिस। तो ये एक चार्टिंग मेथड है, ये ज्योमेट्री है आप कह लीजिए कि stock market की, और एल्जेब्रा जो कि डेटा बेस्ड होती है वो अलग चैप्टर है, बट दोनों को आप जब साथ में कंबाइन करेंगे तो आपके पास एक क्लियर पिक्चर होगी। बट आप investing.com जो कि एक फ्री टूल है, इसकी मदद से सभी इंडिकेटर्स को यूज़ करके अपना ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं। अगेन दोस्तों, कुछ भी आपको पेड नहीं है यहाँ पे, और कहीं भी आपको जो पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह मिलती है उनको अवॉइड करना चाहिए, जो कि आपको ये सब चीज़ें फ्री में मिल जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो से उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, काफ़ी सारी आपकी मदद हुई होगी, काफ़ी आपको क्लैरिटी मिली होगी कि कैसे आपको मार्केट को अप्रोच करना है, कैसे आपको काम करना है मार्केट में। आप सुबह उठ के किसी भी स्टॉक के अंदर सीधा चार्ट खोलेंगे और सीधा शॉर्ट या लॉन्ग करने का सोचेंगे तो वो एक अप्रोच गलत है, उससे आपको लॉस होने के चांसेस हैं। इसलिए अपना होमवर्क करके चलिए। आपको अगर पाँच स्टॉक छः स्टॉक आपकी नज़र में है तो आपको उनके अंदर रिसर्च करनी है, पहले उसके अंदर लेवल्स मार्क करने हैं, देन आपको LIVE MARKET में उनको खोल के रखना है, उनके अंदर देखते रहना है कहाँ पे क्या अपॉर्चुनिटी बन रही है, देन किसी भी प्राइस सेक्शन या जो भी आपका ट्रेडिंग स्टाइल हो उसके बेसिस पे ट्रेडिंग का डिसीजन लेना है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो का डिस्क्लेमर है कि मेरी कोई भी आपको बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के लिए बनाया गया है। और आपको वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करें, चैनल पर सब्सक्राइब करें अगर आप पहली बार देख रहे हैं मेरे चैनल को, और कहीं ना कहीं बेल आइकन को दबाएं। थैंक यू दोस्तों।